हाँ जी दोस्तों, तो अपना जो ऑडिट का बिल्कुल Free Fastrack batch चल रहा है उसके 17.3 chapter that is forensic accounting, जिसको पहले बोलते थे फोरेंसिक ऑडिटिंग भी एक तरीके से, तो उस पे अपन पहुंच चुके हैं। तो इसके अंदर ना अपना जो Free Fastrack batch बिल्कुल यूट्यूब पे चल रहा है, बिल्कुल फ्री जो आपको यूट्यूब पे मिलेगा ना, उसका पता है आपको क्या फीचर्स है। एक तो अपना अंडरस्टैंडिंग तो है ही कि भाई समझने के बिना कुछ काम हो नहीं सकता, मतलब अंडरस्टैंडिंग मतलब वरना आपको केस सीनियर सोल्व नहीं होंगे, एमसीक्यू सोल्व नहीं होंगे, तो समझ तो अपन रहे। बस एक बहुत अच्छी चीज पता है क्या कर रहे हैं अपन, सारी की सारे रट्टाफिकेशन भी अपन साथ में कर रहे हैं कि जो मेमोरी टेक्निक, ट्रिक्स, निमोनिक्स जो भी याद कराने के वो मैं दूंगा, रटाने की जिम्मेदारी भी मेरी है, आपको बस वीडियो चुपचाप देखनी है, ठीक है ना। तो चलो, बाकी ये बुक आपको दिख ही रही होगी, इसी बुक से होगा अपना पूरा Free Fastrack batch. अगर आपको चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ओनली भाई एक बुक, दो सेकंड, बुक का फीचर सुन लेना एक भाई, ओनली 530 लगभग पेजेस के अंदर कॉन्सेप्ट कवर है, प्लस क्वेश्चन भी कवर है सर, क्वेश्चन भी इसी के साथ। इसके अलावा आपको कुछ देखना ही नहीं है, पहले कॉन्सेप्ट करो फिर क्वेश्चन करो, पहले कॉन्सेप्ट करो फिर क्वेश्चन करो, ऐसा नहीं करना है, सब कुछ एक साथ ही है इसके अंदर, पूरी चार्ट टेबुलर फॉर्मेट के अंदर है, सारे क्वेश्चन सब कुछ कवर है। ये देखो डिफरेंस का क्वेश्चन पूछा आईसीएआई ने, तो एक क्वेश्चन हो गया, तो कॉन्सेप्ट भी साथ में हो गया, क्वेश्चन भी हो गया, कॉन्सेप्ट भी हो गया। ये क्वेश्चन पूछा, ये कॉन्सेप्ट हो गया, ये इसको याद करने की ट्रिक हो गई, सब कुछ चार्ट टेबुलर कलरफुल फॉर्मेट के अंदर बेस्ट बुक बनाई है, बहुत एफर्ट्स लगे इसको बनाने में, ठीक है। चलो तो अपन शुरू करते हैं Forensic Accounting, जिसको फोरेंसिक ऑडिटिंग भी कहते हैं। तो सर ये क्या होता है, ड्यू डिलिजेंस पढ़ी थी अपन ने, इन्वेस्टिगेशन पढ़ी थी, वो जनरली अपन कर रहे थे किसी चीज के लिए, मतलब लाइक ड्यू डिलिजेंस हुआ, ड्यू डिलिजेंस अपन ने करा, इन्वेस्टिगेशन करा, वो वॉल्यूंट्री था, वो वॉल्यूंट्री था एक तरीके से कि भाई आ, ये ना करवा लेते हैं यार ड्यू डिलिजेंस को, हम ट्रांजैक्शन कर रहे हैं नया तो हम करवा लेते हैं। इन्वेस्टिगेशन यार यहाँ पे मुझे लगता है कि मैं नई किसी फर्म के अंदर पार्टनर बनने जा रहा हूँ या किसको लोन दे रहा हूँ तो करवा लेता हूँ यार, इसका कोई कोर्ट का लो, कोर्ट के रिलेटेड नहीं था। Forensic Audit ऐसी होती है जब कहीं पे भयंकर वाला फ्रॉड हो चुका है, भयंकर वाला फ्रॉड हो चुका है, अब वहां पे कोर्ट वगैरह ने ऑर्डर दे दिया है कि इसकी फोरेंसिक ऑडिटिंग, Forensic Accounting कराओ, फिर इसके आप जो भी रिजल्ट दोगे ना वो कोर्ट में जाएगा। तो Forensic Audit जो भी बंदा कर रहा है, Forensic Accounting कर रहा है, सीए कर रहा है या जो भी कर रहा है, उसको एंड तक कोर्ट तक उसको मदद करनी पड़ेगी, वो कोर्ट तक ले जाएगा, सारे एविडेंस वगैरह उसको लेना पड़ेंगे, कोर्ट में रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। तो इसकी बहुत भयंकर इंप्लीकेशन होती है। लाइक किसी भी जगह फ्रॉड हुआ है कोई भयंकर वाला, सत्यम वाला अगर तुम ले लो, जो पीडब्ल्यूसी वाला कांड हुआ था, तो उसके अंदर जो सत्यम हुआ तो उसकी Forensic Audit करानी पड़ी थी, सत्यम की Forensic Audit करानी पड़ी थी कि असली में सत्यम के अंदर हुआ क्या है। हर्षद मेहता के केस के अंदर भी पूरा कराना पड़ा Forensic Audit, मतलब Forensic Accounting करानी पड़ी कि असली में हुआ क्या है। ये जनरली कोर्ट ऑर्डर करता है या फिर इंश्योरेंस डिपार्टमेंट ऑर्डर करता है कि इंश्योरेंस वाला बोलता है कि तू इसकी ऑडिट करिए, गलत कर रहा है मेरे साथ। बैंक वाले भी रखते हैं कि बैंकिंग फ्रॉड वगैरह कहीं पे नहीं हो, Forensic Audit रखते हैं, गवर्नमेंट रखती है, कोर्ट रखते हैं, पुलिस वाले रखते हैं, तो वो अलग, इसका कोर्ट तक इंप्लीकेशन जाता है, इसका हिसाब इतना जाता है इसका इंप्लीकेशन।
ठीक है सर। तो Forensic Accounting क्या होती है? इंटीग्रेट करना, सारी की सारी चीजों को इंटीग्रेट करके नॉलेज लगा के दिमाग लगाना, अकाउंटिंग, ऑडिटिंग, इन्वेस्टिगेशन स्किल को एक साथ मिला के लगाना, अकाउंटिंग की स्किल, ऑडिटिंग की स्किल, इन्वेस्टिगेशन की स्किल, उसको लो एंड रेगुलेशन भी आनी चाहिए, ऑडिट करना भी आनी चाहिए, अकाउंटिंग करना भी आनी चाहिए, टेक्नोलॉजी चलाना भी आनी चाहिए, उसको सब कुछ आना चाहिए, सारा दिमाग लगा के अब एक साथ, मतलब बहुत एक्सपर्ट बंदा होना चाहिए ना ओवरऑल। तो integration of accounting, auditing and investigation skill, ताकि वो सब होना चाहिए उसको, प्लस उसको अकाउंटिंग एविडेंस को कैसे इंटरप्रेट करना है ये सब भी आना चाहिए, अकाउंटिंग मेथड कैसे लगाना है ये सब भी आना चाहिए। ये सब करके अपन फाइनली कोई क्रिमिनल एक्ट ढूंढते जिसको अपन कोई भी क्रिमिनल कांड हुआ है क्या वो देखते, ताकि अपन उसको प्रोसिक्यूट करा सके, ताकि अपन उसको प्रोसिक्यूट करा सके, फ्रॉड वगैरह कुछ हुआ है क्या, ये सब करना, इसको बोलते हैं forensic accounting. Integration of accounting, auditing, investigation skill उसको सब आनी चाहिए, अकाउंटिंग, ऑडिटिंग, इन्वेस्टिगेशन स्किल उसको सब आनी चाहिए, अकाउंटिंग एविडेंस को एनालिसिस करना भी आना चाहिए, अकाउंटिंग मेथड भी आना चाहिए, ताकि अपन उसको प्रोसिक्यूट करा सके कोर्ट के अंदर कि कोई फ्रॉड हुआ है क्या। ये कुछ डेफिनेशन दे रखी है होप, वुड, लीनियर, यंग कोई नाम के बंदों ने। एप्लीकेशन, अप्लाई करना investigation and analytical skill, investigation और एनालिटिकल स्किल को अप्लाई करना किसी फाइनेंशियल इशू में, एप्लीकेशन करना फाइनेंशियल और एनालिटिकल इन्वेस्टिगेशन को फाइनेंशियल इशू में, ताकि अपन उसको कोर्ट में रिप्रेजेंट कर सके। या फिर skill accounting, auditing, financing skill को अपन लगाएंगे, यूज करेंगे कलेक्ट, एनालाइज कोई भी एविडेंस कलेक्ट करने के लिए, अकाउंटिंग, ऑडिटिंग, फाइनेंशियल स्किल वगैरह ये सारी स्किल लगा के कोई एविडेंस कलेक्ट करेंगे ताकि वो कोर्ट में प्रस्तुत कर सके, कोर्ट में पेश कर सके, पेश कर सके। फोरेंसिक वर्ड आया है लैटिन वर्ड से, जिसका मतलब होता है ऑन और बिफोर द फोरम, मतलब फोरम मतलब वो कोर्ट नहीं होता क्या, ट्रिब्यूनल, फोरम वगैरह, तो ऑन और बिफोर द कोर्ट जो कोर्ट में रिप्रेजेंट करेंगे अपन, तो जनरली कोर्ट ऑफ लॉ में रिप्रेजेंट होता है। तो साइंस और टेक्नोलॉजी को यूज करके इन्वेस्टिगेशन करना ताकि कोई फैक्ट को अपन स्टेब्लिश कर सके, ताकि कोई फैक्ट को स्टेब्लिश कर सके, कहाँ पे स्टेब्लिश कर सके, कोर्ट में कोई भी एविडेंस वगैरह के लिए, कोर्ट में कोई भी एविडेंस वगैरह के लिए। तो ये Forensic Audit ये काम करेगी। रेड फ्लैग, रेड फ्लैग मतलब वो वाला रेड फ्लैग नहीं जो तुम समझ रहे हो, यहाँ पे रेड फ्लैग वाला वो मतलब है कि कोई भी वार्निंग वगैरह होनी चाहिए, ऐसा कोई सिस्टम होना चाहिए, सिग्नल होना चाहिए, तो रेड फ्लैग उसको कहेंगे। मतलब एक टर्म दे रखी कि रेड फ्लैग का टर्म का मतलब क्या होता है, टर्म है बस ओनली कुछ नहीं है, कि कोई भी इंडिकेटर वार्निंग जो आपको डेंजर दिखा रही है कि यहाँ पे फ्रॉड हो सकता है, हो सकता है, not necessary indicate existence fraud, जरूरी नहीं है कि हर बार वहाँ पे फ्रॉड हो ही, बस वो आपको बता रहा है कि यहाँ पे रेड फ्लैग है, एक बार ध्यान से काम करो, यहाँ पे ध्यान से काम करो, ठीक है। डिफरेंस बताओ, अब यहाँ पे क्वेश्चन भी आया हुआ है, यहाँ पे अकाउंटिंग ऑडिटिंग में डिफरेंस बताओ, Forensic Accounting और ऑडिट के अंदर, नॉर्मल ऑडिट और Forensic Accounting के अंदर। फोरेंसिक अकाउंटेंट जो है ना, उसका केवल स्कोप एफएस ऑडिट तक नहीं होता है, मतलब एफएस ऑडिट तक नॉर्मली तो क्या एफएस ऑडिट की होती है, फोरेंसिक अकाउंट को तो हर एक चीज को चेक करना है, फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल मैटर हर एक चीज के अंदर घुसना है, तो उसका केवल एफएस ऑडिट तक का नहीं रहता है भाई, वो इमटेरियल ट्रांजेक्शन को भी फोकस पे चेक सकता है, वो चाहे तो इमटेरियल ट्रांजेक्शन को भी अच्छे से देखेगा, सब कुछ बिल्कुल दिमाग लगाया करेगा, सब कुछ एक एक चीज के अंदर डिटेल में घुसेगा, क्योंकि अब उसको बाल की खाल उखेड़नी है भाई उसको तो। और ऑडिट का क्या होता है, जनरली बस प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म रख के अकाउंट की ऑडिट करके चले आओ फाइनेंशियल स्टेटमेंट की, ठीक है। बाकी ये तो भाई Forensic Accounting तो बहुत डीप के अंदर होती है। तो भाई कि क्यों अपन को Forensic Audit करानी है, क्योंकि अपने साथ ही फ्रॉड हो गया, अपने साथ ही फ्रॉड हो गया। मैंने ओटीपी शेयर किया था, वन टाइम पासवर्ड, स्टॉक को खरीदने के लिए। ब्रोकर का फोन आया था, ब्रोकर का फोन आया था, स्टॉक खरीद रहा हूँ आपके लिए, मतलब स्टॉक मतलब सिक्योरिटी, शेयर्स एंड सिक्योरिटी वाला स्टॉक। तो ओटीपी उसने मांगा था, तो मैंने उसको ओटीपी शेयर कर दिया, ओटीपी दिया था स्टॉक खरीदने के लिए। उसने मेरे पूरे बैंक अकाउंट को ऑफ कर दिया एडवर्सली, उसने मेरे पूरे बैंक अकाउंट को ऑफ कर दिया एडवर्सली, उसने मेरे पूरे बैंक अकाउंट को ऑफ कर दिया एडवर्सली, उसने मेरे पूरे बैंक अकाउंट को ऑफ कर दिया एडवर्सली। ओटीपी दिया था मैंने तो उसको OTP, objective technique period, OTP दिया था मैंने, objective technique period, objective technique period, OTP दिया था मैंने तो स्टॉक खरीदने के, स्टॉक खरीदने के लिए। उसने मेरे पूरे बैंक अकाउंट को ऑफ कर दिया एडवर्सली, पूरे बैंक अकाउंट को ऑफ कर दिया एडवर्सली, स्टॉक खरीदने के लिए ओटीपी दिया था, उसने मेरे बैंक अकाउंट को ऑफ कर दिया एडवर्सली। ओ से ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव क्या होता है ऑडिट का, ट्रू एंड फेयर है क्या, अपन को ओपिनियन देनी है फालतू, true and fair, true and fair करते रहते हैं सारे दिन भर। हट। Forensic Audit का क्या होता है, क्या असली में फ्रॉड हुआ है क्या, वो आइडेंटिफाई करना, क्या फ्रॉड हुआ है क्या, वो टेक्निक क्या होती है, ओ टी टी से टेक्निक, यहाँ पे सैंपल बेस कर सकते हैं, यहाँ पे इनडेप्थ करना पड़ेगा, Forensic Accounting में सैंपलिंग नहीं चलेगी, बहुत डिटेल में सब चीज़ देखनी है। पीरियड अकाउंटिंग पीरियड के लिए होती है ऑडिट तो जनरली, ओ अकाउंट फोरेंसिक के अंदर कोई पीरियड की लिमिटेशन नहीं होती है भाई, किसी भी हद तक जा सकते हैं अपन। वेरिफिकेशन ऑफ स्टॉक की, स्टॉक का वेरिफिकेशन या फिर कोई भी असेट रियलाइज होगी या नहीं होगी, इन सब के लिए अपन जनरली आदि बार मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन लेके छोड़ देते हैं कि मैनेजमेंट ने सर्टिफिकेट दे दिया, अपन हाँ कर देते हैं, हाँ ठीक है सब कुछ सही है। पर Forensic Accounting में सब कुछ अपन को इंडिपेंडेंटली एक एक चीज़ चेक करनी है, इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन करना। ऑफ बैलेंस शीट आइटम जो जो भी है उसके लिए अपन ऑडिट के अंदर केवल अर्थमेटिकली चेक कर लेते हैं कि अर्थमेटिकल अमाउंट वगैरह सब कुछ सही आ रहा है, पर इसके अंदर Forensic Audit के अंदर तो अपन को हर एक चीज एलिमेंट्स कॉन्ट्रैक्ट को ध्यान से एग्जामिन करना पड़ेगा कि इसका कहाँ कहाँ एक एक टर्म्स कंडीशन का इंपैक्ट हो सकता है। कोई भी एडवर्स फाइंडिंग हुई तो अपने ऑडिट के अंदर बस क्वालिफाइड ओपिनियन दे देंगे अपन, पर अगर इधर का ही फ्रॉड निकल गया ना तो उसकी लीगल कार्रवाई होगी उसकी कोर्ट वगैरह के अंदर, ठीक है। तो ओटीपी दिया स्टॉक खरीदने के लिए, ऑब्जेक्टिव टेक्निक प्रोवाइडेड, स्टॉक खरीदने के लिए, पर उसने मेरा ऑफ कर दिया बैंक अकाउंट को एडवर्सली, ऑफ बैलेंस शीट और एडवर्सली। Forensic ऑडिटर कौन रखता है, फोरेंसिक अकाउंटेंट या फिर Forensic ऑडिटर, दोनों सेम ही वर्ड है यहाँ पे। तो ना कहाँ कहाँ पे Forensic Accounting सर्विसेज की चाहिए होता है, कौन रखता है वो तो यहाँ पे, पर कहाँ कहाँ पे Forensic Accounting सर्विसेज है, एरिया जहाँ जहाँ पे सर्विस फोरेंसिक अकाउंटेंट की जरूरत अपन को रिक्वायर पड़ सकती है, ये सब पता करने के लिए उनकी सर्विस लेनी पड़ती है। मतलब उसको F M D T I D T सारी सब्जेक्ट का नॉलेज होना चाहिए, याद कराने के लिए बोल रहा हूँ मैं, F M D T I D T सारी सब्जेक्ट का नॉलेज होना चाहिए Forensic Audit करने के लिए, Forensic Accounting करने के लिए। F M D T I D T, F M D T I D T, F M D T I D T की जगह वी टी होगा यहाँ पे, V T, F M I D T, F M D T I D T, F M D T I D T सारी सब्जेक्ट का, F M financial management, D T direct tax, I D T क्या होता है इनडायरेक्ट टैक्स, तो यहाँ पे आई वी टी करना है डी टी की जगह बस, ठीक है। तो इन सब जगह अपन फोरेंसिक अकाउंटेंट की मदद ले सकते हैं। कब कब ले सकते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कोई मैनिपुलेशन है क्या, एफ एम, एफ से फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कोई मैनिपुलेशन है क्या, एम से कहीं पे भी मनी लॉन्ड्रिंग हुई है क्या, डी से डाइवर्जन, कहीं पे भी फंड को डाइवर्ट करा है क्या, कि असली में बिजनेस पर्पस का यूज लेने की जगह पर्सनल पर्पस के लिए फंड यूज ले रहे हैं।
टैक्स इवेजन कहीं पे हुआ है क्या, ड्यूटी फीस वगैरह का, वो अपन फोरेंसिक ऑडिटर पता कर सकता है फ्रॉड के लिए। आईबीसी के अंदर कोई भी सस्पिशियस ट्रांजैक्शन मिला है क्या, आईबीसी नहीं होता इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड, उसमें कोई सस्पिशियस ट्रांजैक्शन मिला है क्या, वैल्यूएशन इसकी सही है या गलत है, या फ्रॉडुलेंट वैल्यूएशन है, वो चीज़ चेक करने के लिए। टी से ट्रांजैक्शन, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन की वैल्यूएशन, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन में कहीं पे फ्रॉड हुआ है क्या, वो पता करने के लिए भी अपन उसको मदद ले सकते हैं। तो F M D T I D T, F financial statement, M money laundering, F M D T D T diversion कहीं पे हुआ है क्या, टी से टैक्स इवेजन, डी से डाइवर्जन, टी से टैक्स इवेजन, डी टी, और I D T I V T हो जाएगा, डी टी का आई वी टी हो जाएगा, आई बी सी, वी से वैल्यूएशन, टी से ट्रांजैक्शन, आई से आई बी सी, वी से वैल्यूएशन, टी से ट्रांजैक्शन, तो F M D T I D T, F M D T I D T, इसको ऐसे याद रखो। कौन कौन फोरेंसिक अकाउंटेंट रखता है, मैंने इसको पार्ट में तोड़ दिया है, तीन तरह के ग्रुप बना दिए। एक तो मना पुलिस वाले रखते हैं, कोर्ट रखता है, लॉयर रखता है, तीनों सेम तरीके की ट्रिक है ना, ये तो मतलब नॉर्मल चीज है कि पुलिस वाले पकड़ के अपन को कोर्ट में ले गए, कोर्ट से अपन को लॉयर ने छुड़वा लिया, कोर्ट से अपन को लॉयर ने छुड़वा दिया, तो पुलिस वाले भी रखते हैं फोरेंसिक अकाउंटेंट, कोर्ट वाले भी रखते हैं, लॉयर भी रखते हैं। बैंक, इंश्योरेंस कंपनी और बाकी बिजनेस, बैंक, इंश्योरेंस कंपनी और बाकी बिजनेस, तीनों सेम तरीके के, बैंक, इंश्योरेंस और बाकी कोई भी धंधा, ये भी फोरेंसिक अकाउंटेंट रखते हैं, कहीं पे फ्रॉड हुआ क्या, ये सब देखने के लिए, बैंक, इंश्योरेंस कंपनी, फोरेंसिक। बाकी गवर्नमेंट एजेंसीज और अदर ऑर्गेनाइजेशन भी रखते हैं, गवर्नमेंट एजेंसी और अदर ऑर्गेनाइजेशन भी रखते हैं, गवर्नमेंट एजेंसी अदर ऑर्गेनाइजेशन भी रखते हैं। तो पुलिस वाले मुझे कोर्ट में पकड़ के ले गए, कोर्ट से मुझे लॉयर ने छुड़ा दिया, एक ही हो गया। फिर बैंकिंग, इंश्योरेंस और business community, banking, insurance, business community, ये भी रखते हैं। उसके बाद गवर्नमेंट एजेंसी और अदर ऑर्गेनाइजेशन भी रखती है, ठीक है सर, ये हो गया। उसके बाद फोरेंसिक अकाउंटेंट क्या क्या कामों में इन्वॉल्व होता है, क्यों उसकी नीड अराइज होती है, किस किस कामों में। फोरेंसिक वर्ड को अपन ऊपर समझा देंगे एग्जांपल में। अभी आंसर के अंदर अपन बताएं कि क्या क्या नीड होती है उसकी, कि भाई वो एक्सपर्ट होता है फ्रॉड को प्रिवेंट डिटेक्ट करने के लिए यूजिंग कंप्यूटर। वो एक्सपर्ट होता है फ्रॉड को प्रिवेंट डिटेक्ट करने के लिए यूजिंग कंप्यूटर। पहले याद बोलो, मैं ट्रिक कर दे रहा हूँ, मतलब समझाऊंगा, पहले ट्रिक दे रहा हूँ। वो एक्सपर्ट होता है फ्रॉड को प्रिवेंट डिटेक्ट करने के लिए यूजिंग कंप्यूटर। वो एक्सपर्ट होता है फ्रॉड को प्रिवेंट डिटेक्ट करने के लिए यूजिंग कंप्यूटर। क्यों क्यों रखते हैं, कहाँ कहाँ पे उसकी सर्विस नीड नीड होती है सर्विस की और फोरेंसिक ऑडिटर की। वो एक्सपर्ट होता है फ्रॉड को प्रिवेंट डिटेक्ट करने के लिए, फ्रॉड को प्रिवेंट डिटेक्ट करने के लिए यूजिंग कंप्यूटर, यूजिंग कंप्यूटर। तो भाई उसको ना एक्सपर्ट से यहाँ पे मतलब है एक्सपर्ट टेस्टिनोमी, जो वो बंदा है ना, वो बंदा फोरेंसिक ऑडिटर, वो एक्सपर्ट टेस्टिनोमी वाला विटनेस बन के जाएगा कोर्ट के अंदर कि वो बताएगा कि हाँ ऐसा ऐसा होता है, ऐसा ऐसा होता है, पर इसने ऐसा करा, पूरा एक्सपर्ट टेस्टिनोमी देगा वहाँ पे, ठीक है। तो वो ये फ्रॉड को प्रिवेंट और डिटेक्ट करने के लिए वो बहुत अच्छे से मदद कर सकता है। प्रिवेंट कैसे करेगा, वो इंटरनल कंट्रोल अच्छे से डिजाइन कर सकता है कि आपकी कंपनी में आपको कोई फ्रॉड नहीं होगा। फ्रॉड को डिटेक्ट करने के लिए चाहे फाइनेंशियल फ्रॉड हो, नॉन फाइनेंशियल फ्रॉड हो, वो अच्छे से डिटेक्ट कर सकता है फोरेंसिक ऑडिटर। कंप्यूटर फोरेंसिक मतलब उसको कंप्यूटर की बहुत अच्छी नॉलेज होती है, कंप्यूटर को यूज लेके, नई नई एप्लीकेशन यूज लेके वो आपकी फ्रॉड को एनालाइज कर सकता है अच्छे से, ठीक है ना। तो फ्रॉड को प्रिवेंट डिटेक्ट करेगा कंप्यूटर की मदद लेके, फ्रॉड को प्रिवेंट डिटेक्ट करेगा कंप्यूटर की मदद लेके। फोरेंसिक अकाउंटेंट की स्किल्स क्या होती है?
उसको सब कुछ आना चाहिए, लीगल लॉ एंड रेगुलेशन उसको पता होने चाहिए, आईटी टूल्स भी अच्छे से आना चाहिए, डाटा रिकवरी एनालिसिस भी होना चाहिए, डाटा को एनालाइज करना, डाटा को रिकवर करना, उसको सब कुछ सब्सटेंस ओवर फॉर्म में ये चीज़ पता पड़नी चाहिए। जो ट्रांजेक्शन असली में दिख रहा है वैसा नहीं है, सब्सटेंस ओवर द फॉर्म वो देखना आना चाहिए कि उसको सब्सटेंस इन सब्सटेंस ट्रांजेक्शन का ये क्या मतलब है वो देखना आना चाहिए, जो दिख रहा है वो वैसा नहीं है। तो legal law regulation, IT, accounting, data recovery, data analysis वगैरह सब कुछ आना चाहिए उसको, ठीक है ना सर। कोई कंपनी ने product liability claim insurance policy ले रखी है, प्रोडक्ट लायबिलिटी इंश्योरेंस पॉलिसी मतलब मेरी, मैं कोई प्रोडक्ट बनाता हूँ, मैं कोई प्रोडक्ट बनाता हूँ, मैं कंपनी हूँ, तो यहाँ पे मैंने मैंने बोला कि मैं ना इंश्योरेंस कंपनी से ले ली कि मेरे खिलाफ मेरे खिलाफ मैंने जो प्रोडक्ट बना के किसी को बेचा तो मेरे खिलाफ किसी ने कोई क्लेम रेस करा ना अगर, तो जो भी क्लेम के लिए मेरी लाइबिलिटी बन रही है प्रोडक्ट के अगेंस्ट, वो भी लाइबिलिटी बनी है उसके क्लेम के कि प्रोडक्ट डिफॉल्ट ही निकल गया, वो मेरे से पैसा मांग रहा है, तो ना मैं ना मैं पैसा जो दूंगा ना वो इंश्योरेंस कंपनी तेरे से रिकवर कर लूंगा, तो ये इंश्योरेंस का हो गया। तो ये क्लेम सीरीज दे रखा है, क्लेम सीरीज, क्लेम सीरीज मतलब सेम तरह के डिफॉल्ट के लिए, डिफॉल्ट एक ही था, डिफॉल्ट था एक प्रोडक्ट में सेम डिफॉल्ट था, अब बहुत सारे उसी डिफॉल्ट के लिए बहुत सारे कस्टमर ने केस करते आए, लगातार मेरे पे लाइबिलिटी रेस करते आ रहे, एक ही तरह के क्लेम के लिए बहुत सारे कस्टमर आ गए मेरे पास उठा के, मतलब डिफॉल्ट एक ही था कस्टमर के अंदर, फॉल्ट एक ही था उसके अंदर। तो अब इंश्योरेंस कंपनी ने आपको अपॉइंट करा है कि भाई ना आप इन्वेस्टिगेट करो कि वो बंदा जो इंश्योरेंस कंपनी ने बोला कि यार ये ना बहुत सारे क्लेम आ गए, बहुत सारे क्लेम आ गए करोड़ों रुपए के, पाँच करोड़ तक के, तो ये जो कंपनी है कंपनी कोई फ्रॉड तो नहीं कर रही ना, इंश्योरेंस कंपनी के साथ कोई भी फ्रॉड तो नहीं कर रही ना, तो मुझे वो देखना पड़ेगा कि कंपनी का फ्रॉड नहीं कर रही इंश्योरेंस कंपनी के साथ। मुझे देखना पड़ेगा थर्ड पार्टी से कितने रुपए की लीगल लाइबिलिटी आई और कब आई। थर्ड पार्टी से कितने रुपए की लीगल लाइबिलिटी आई, थर्ड पार्टी ने केस करा होगा ना कस्टमर ने अपने ऊपर, मतलब मेन कंपनी के ऊपर, तभी तो मेन कंपनी में केस हुआ, तभी तो उसने इंश्योरेंस कंपनी से रुपए मांगे तू मुझे दे तब मैं कस्टमर को दूंगा। तो भाई थर्ड पार्टी ने जब भी केस करा कस्टमर ने तो उसको कितने रुपए का करा और कब करा, कितने रुपए का लीगल लाइबिलिटी आई और कब करी, कितने रुपए की लीगल लाइबिलिटी आई और कब आई। ओहो ये तो बहुत बड़ा अमाउंट है। थर्ड पार्टी ने कब केस करा, थर्ड पार्टी ने जो भी वो केस करा ना तो कब करा और कितने रुपए की लीगल लाइबिलिटी। ओहो इतनी बड़ी लीगल लाइबिलिटी है, ये तो बहुत बड़ा लॉस है, इससे तो रेप्यूटेशनल लॉस भी होगा, इससे तो रेप्यूटेशनल लॉस भी होगा, इंडिपेंडेंस रखना, इंडिपेंडेंस रखना, इससे तो रेपुटेशन लॉस भी होगा, इंडिपेंडेंस रखना। तो भाई थर्ड पार्टी ने जब भी अपन पे कोई लाइबिलिटी रेस करी तो कितने रुपए की लाइबिलिटी रेस करी, क्वांटिफिकेशन, और कब रेस करी, डेट ऑफ लॉस की। थर्ड पार्टी ने जब भी लाइबिलिटी रेस करी तो कितने रुपए की करी क्वांटिफिकेशन और कब रेस करी, डेट ऑफ लॉस। भाई ये तो बहुत बड़ा लॉस है, इससे रेपुटेशनल लॉस भी होगा, इंडिपेंडेंस रखना, ठीक है ना। तो जब भी थर्ड पार्टी अपने को ऐसा कोई प्रोडक्ट क्लेम के अगेंस्ट कोई भी सबमिट करेगी तो सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करेगी कि असली में आपका प्रोडक्ट डिफॉल्ट ही था, ये ये नुकसान हुए हमको यूज़ करने के लिए। तो एज एन ऑडिटर मतलब फॉरेंसिक अकाउंटेंट में सारे डॉक्यूमेंट चेक करूंगा कि ये सारे डॉक्यूमेंट उसने इंश्योरेंस कंपनी को सबमिट कराया नहीं कराया। लीगल लाइबिलिटी जो भी आई ना, कोई भी प्रोडक्ट को, प्रोडक्ट क्योंकि खराब था तो उसकी वजह से क्या क्या लीगल लाइबिलिटी आई कि पाँच रुपए का प्रोडक्ट था पर लीगल लाइबिलिटी आगे दस करोड़ की हो सकता है ना, उसको रेपुटेशन कोई सा भी लॉस उठाना हो कोर्ट वगैरह से, तो उसका ना प्रोडक्ट लाइबिलिटी क्लेम का क्वांटिफिकेशन करना बहुत मुश्किल है, तो चैलेंजिंग टास्क को ध्यान से देखना पड़ेगा।
Date of loss, date of loss के अंदर जो सीरीज इवेंट होता है कि प्रोडक्ट का एक डिफेक्ट था, उस एक डिफेक्ट में जो फर्स्ट एक ही डिफेक्ट की बहुत सारे लोग केसेस आते जा रहे आते जा रहे, तो फर्स्ट बार जो केस आया ना वहां से वो देख लेना कि फर्स्ट बार जो केस आया ना, एक बार पता पड़ गया प्रोडक्ट में डिफॉल्ट है, तो चाहे तो अब इंश्योरेंस पॉलिसी दस साल की थी, दस साल चाहे एक्सपायर भी क्यों नहीं हो गए हो, पर फर्स्ट बार within the ten year, within the ten year एक बार पता पड़ गया ना प्रोडक्ट डिफॉल्ट है, तो बाद में भी अगर कोई लाइबिलिटी आएगी ना उसके बाद में भी, तो भी मुझे वो एक्सेप्ट करनी पड़ेगी अगर उस चीज के स्पेसिफिक वो आएगी इस फॉल्ट के हिसाब से, क्योंकि वो स्पेसिफिक फॉल्ट तो पहले ही पता पड़ गया था। तो डेट ऑफ लॉस देखना पड़ेगा कि फर्स्ट क्लेम कब आया, फर्स्ट क्लेम कब आया, तो वो पॉलिसी के अंदर था ना, with in the policy date था ना, फर्स्ट क्लेम बस पॉलिसी के अंदर आना चाहिए बस, तो मुझे देखना पड़ेगा। थर्ड पार्टी ने जब भी मुझे क्लेम करा मतलब डॉक्यूमेंट, तो क्वांटिफिकेशन करना पड़ेगा कि कितने अमाउंट का लाइबिलिटी आई और कब आई, मतलब डेट ऑफ फर्स्ट क्लेम मुझे देखना पड़ेगा। वो रेपुटेशन लॉस भी हो सकती है, तो उससे भी मुझे नेगोशिएशन करना पड़ेगा। तो इसलिए भाई इंडिपेंडेंट रहना, इसलिए इंडिपेंडेंट रहना, तो अपने को ऐसे इंडिपेंडेंट रहना है। Forensic Accounting करने का प्रोसेस क्या होता है? कुछ ही नहीं भाई। कभी तुमने सुना है जो एआरसी कंपनी होती है, एआरसी कंपनी तुमने कभी सुना? असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी नहीं होती? असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी जो किसी की डेटर वगैरह को लेके बेचती है, उसकी यूनिट्स वगैरह इशू कर देती है ऐसा, तो कभी तुमने सुना उसका आईपीओ आ रहा है? कभी सुना क्या? नहीं सुना, मैंने तो नहीं सुना कभी किसी एआरसी कंपनी का आईपीओ आ रहा है। तो अगर जैसे अपन को लगे किसी एआरसी कंपनी का आईपीओ आ रहा है तो समझना भाई कहीं ना कहीं फ्रॉड है, तो समझना कहीं ना कहीं फ्रॉड है, अपन को Forensic Audit करानी है, कहीं ना कहीं फ्रॉड है, अपन को Forensic Audit करानी है। तो आईपीओ आ रहा है किसी एआरसी कंपनी का, आईपीओ आ रहा है किसी एआरसी, आईपीओ को बस ई कर देना, ओ को ई कर देना, यहाँ पे ओ काट के ई कर देना, ई लगेगा। आईपीओ आ रहा है एआरसी कंपनी का, आईपीओ आ रहा है एआरसी कंपनी का। तो कुछ नहीं, क्या स्टेप्स रखनी है अपन को, बहुत बेसिक स्टेप्स है भाई, बहुत बेसिक स्टेप्स हैं। सबसे पहले इनिशियलाइजेशन, सबसे पहले बेसिक क्या होगा, इनिशियलाइजेशन, कि भाई मेरे को ना सबसे पहले तो कोई आएगा मेरे को ऑफर लेटर देगा Forensic Accounting का, तो पीडब्ल्यूसी को दिया कि तू आज से मेरा Forensic ऑडिटर है, तेरे को ये ये करना है, तो सारे डाउट क्लियर करूंगा, मेरा टर्म्स ऑब्जेक्टिव वगैरह क्या है वो सब मैं क्लियर कर लूंगा उसके साथ, कि मेरा मोटिव क्या है ऑडिट करने का, Forensic Audit करने का क्या क्या है, असाइनमेंट के बारे में सब कुछ क्लियर कर लिया मैंने। I P O R, I P O आया एआरसी कंपनी का, ओ की जगह ई आएगा, ओ की जगह ई आएगा, एआरसी कंपनी का, ए आर सी कंपनी का, तो आई पी पी से अब मैं प्लानिंग करूंगा ना पहले, अब मैं डायरेक्ट मुंह उठा के ऑडिट करने तो नहीं चल जाऊंगा, कोई ऑफर लेटर आ गया, इनिशियलाइजेशन हो गया, मान लिया इनिशियलाइजेशन हो गया, अब मैं मुंह उठा के ऑडिट करूंगा, पहले प्लानिंग करूंगा, पहले बहुत अच्छे प्लानिंग करूंगा, प्लानिंग करने के बाद मैं अब देखूंगा भाई, पहले पूरी प्लानिंग करूंगा मैं कि भाई मेरे को क्या क्या ऑडिट, कैसे कैसे ऑडिट करनी है इसकी, वहां जाके कैसे करना है, प्लानिंग करूंगा। फिर मैं अब रिलेवेंट एविडेंस एक्वायर करूंगा, रिलेवेंट एविडेंस मैं एक्वायर कर लूंगा इन्वेस्टिगेशन के थ्रू, रिलेवेंट एविडेंस मैं एक्वायर करूंगा जो कोर्ट के अंदर प्रेजेंट कर सकूं मैं, ठीक है ना।
फिर मैं एनालिसिस करूंगा, जो भी मैंने एविडेंस लिए ना उसका मैं कुछ एनालिसिस करूंगा, ये पढ़ेंगे अपन कि इसका एनालिसिस करूंगा, जो भी एविडेंस लिए उसका एनालिसिस करूंगा। फिर फाइनली रिपोर्टिंग कर दूंगा, जो भी आया उसकी रिपोर्टिंग करूंगा, जो भी फाइनल रिपोर्ट बनी उसकी फाइनल रिपोर्ट बना दूंगा, फाइनल स्टेप ऑडिट रिपोर्ट बना दूंगा। फिर कोर्ट की प्रोसीडिंग में भी मेरे को मदद करना पड़ेगा, रिपोर्ट बनाने के बाद कोर्ट में जो भी ये प्रोसीडिंग होगी ना उसमें भी मेरे को जाके सब कुछ सबूत वगैरह पेश करने पड़ेंगे, ठीक है ना। तो कोर्ट तक काम चलेगा मेरा। तो तो I P E A R C, I से इनिशियलाइजेशन, पी से प्लान, आई से इनिशियलाइजेशन, पी से प्लान, आई से इनिशियलाइजेशन, पी से प्लान, ई से एविडेंस लेना है, ई से एविडेंस लेना, ए आर सी, ए से एनालिसिस करा, आर से रिपोर्ट बनाया, सी से कोर्ट में गए, सी से कोर्ट में गए। तो इसके अंदर एनालिसिस जो करना है ना, इसका क्वेश्चन आया हुआ है भाई, वेरियस एनालिसिस कौन कौन से उसको करने होते हैं। तो तुम लोग ना इसमें ज़्यादा स्टेटिस्टिक्स रिलेटेड तीन चार पॉइंट तो वही हो गए कि अपन ने स्टेट्स नहीं पढ़ी थी बचपन में, स्टेटिस्टिक्स जो होती थी C P C A foundation में भी पढ़ी थी, इलेवन ट्वेल्थ में भी पढ़ी थी, अगर तुमने भी पढ़ी हो तो पता नहीं तुम्हारी थी क्या मैथ्स, तो अपन ने स्टेटिस्टिक्स पढ़ी थी, उसके नहीं था, उसके अंदर कुछ पढ़ते थे अपन, रिग्रेशन एनालिसिस पढ़ते थे अपन, प्रेजेंट वैल्यू निकालना पढ़ते थे अपन चीज़ों की, डिस्काउंटिंग करने वाला वो सब पढ़ते थे अपन, चार्ट एंड ग्राफ बनाना सीखते थे स्टेट्स में। तो वो सारी चीज़ें करके वो एनालिसिस करेगा। और जो भी अपन ने पढ़ा था ना, तो फॉरेंसिक ऑडिटर उसको प्रैक्टिकली लगाएगा भाई। जो अपन ने पढ़ा था प्रेजेंट वैल्यू, तो प्रेजेंट वैल्यू एक अप्रोप्रिएट डिस्काउंटिंग रेट लेके निकालना, डिस्काउंट रेट लेके अप्रोप्रिएट। रिग्रेशन सेंसिटिव एनालिसिस अपन ने पढ़ा था, वो करेगा यहाँ पे, अपन ने तो केवल पढ़ा था। चार्ट एंड ग्राफिक्स की वजह से एनालिसिस और भी ध्यान से देखेगा वो। ये तीन पॉइंट तो स्टेट्स रिलेटेड तुम्हारे लिए, और एक और चौथा पॉइंट स्प्रेडशीट कि जो भी ये सब कर रहा है ना, ग्राफ वगैरह बना रहा है, वो सब कंप्यूटराइज एप्लीकेशन स्प्रेडशीट पे बनाएगा सब कुछ। स्प्रेडशीट मतलब एक माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल मान लो, तो ये सब इस पे बनाएगा। तो स्टेट रिलेटेड चार पॉइंट तो यही हो गए, डिस्काउंटिंग करना, regression analysis, regression sensitive analysis करना, चार्ट ग्राफ बनाना एक्सेल पे, चार्ट ग्राफ बनाना, ये चार पॉइंट किसके रिलेटेड हो गए, स्टेट रिलेटेड। क्या हो गया भाई साहब, डिस्काउंटिंग वगैरह करना, प्रेजेंट वैल्यू निकालना उसकी, रिग्रेशन सेंसिटिव एनालिसिस वगैरह करना, चार्ट ग्राफिक बनाना एक्सेल पे स्प्रेडशीट के ऊपर, ठीक है ना। और एक परफॉर्मिंग ट्रेसिंग ऑफ असेट, ये छोड़ो, मतलब कि ज़्यादा पॉइंट याद नहीं करने ना अपन को, चार ही हो गए, एक दो और यहाँ पे याद कर लो। जितना भी इकोनॉमिक डैमेज हुआ उसको उसको एनालिस करना है कि इकोनॉमिक डैमेज असली में उसका कितना हुआ है, असली में कितना क्लेम उसका बनता है, तो मैं कैलकुलेट करूंगा इकोनॉमिक डैमेज। बहुत सारे लार्ज नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन होंगे उसको समराइज कर दूंगा, लार्ज नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन को समराइज कर दूंगा। तो calculate economic damages and summarize the large number of transaction, calculate economic damages and summarize the large number of transaction, calculate economic damages and summarize the large number of transaction, ठीक है। मैं ये सब करूंगा, कैलकुलेट इकोनॉमिक डैमेज और summarize the large number of transaction, calculate economic damage और summarize the large number of transaction. ये टॉपिक पे आते हैं कि अब रिपोर्ट कैसे बनानी है, रिपोर्ट कैसे बनानी है। रिपोर्ट बनाने के लिए भी तुमको पता है, अब जैसे अपने ऑडिटिंग के स्टैंडर्ड बने थे, रिव्यू के स्टैंडर्ड पढ़े थे, SRE पढ़े थे, एसआरएस पढ़े थे, एसक्यूसी होते, वैसे ही ना अब icai ने F S I A I F A I S standard निकाल दिए भाई, forensic accounting and investigation standard ये निकाल दिया icai ने।
तो icai ने ये स्टैंडर्ड निकाले ना, इसका पूरा फ्रेमवर्क निकाला, पूरा फ्रेमवर्क। उस फ्रेमवर्क के अंदर तीन चार चीजें है कि SA's क्या होगा, गाइडेंस क्या होगी, फलाना डिग्रा, चार पांच चीजें निकाली उस इस फ्रेमवर्क के अंदर कि मतलब अगर कभी भी आपको Forensic Audit करनी है तो आपको ये सब फॉलो करना पड़ेगा। फ्रेमवर्क मतलब चार चीजें निकाली उस फ्रेमवर्क के अंदर पूरी की पूरी, ये चार चीजें हर एक के अंदर। जैसे जैसे अपने एस ए टू हंड्रेड था, एस ए टू थर्टी था, टू फिफ्टी था, वैसे बहुत सारे ये एस ए I S निकाल दिए इन्होंने, एफ ए I S निकाल दिए अपन इन्होंने, Forensic Accounting इन्वेस्टिगेशन स्टैंडर्ड, कि हर ऑडिटर को, मतलब हर एक इंसान को जो भी Forensic Accounting कर रहा है एज एन चार्टेड अकाउंटेंट पे लगेगा, क्योंकि icai ने निकाले ये, चार्टेड अकाउंटेंट पे लगेगा, तो आपको ये F S F A I S follow करने पड़ेंगे। तो वो फ्रेमवर्क निकाला है, फ्रेमवर्क के अंदर ना हर एस ए के अंदर, जैसे S A two hundred, S A three hundred, वैसे एफ ए I S भी बहुत सारे, तो हर के अंदर उन्होंने प्रिंसिपल दे दिया कि बेसिक प्रिंसिपल आपको क्या ध्यान में रखने हैं, कॉन्सेप्ट क्या है, ये वाला एफ ए I S हमने निकाला क्यों है, स्टैंडर्ड, अब फाइनल स्टैंडर्ड पे आ गए वो कि ये वाला स्टैंडर्ड, अब ये फाइनल सारे स्टैंडर्ड जितने भी है वो उस स्टैंडर्ड्स पे आ गए, और गाइडेंस भी निकाला है। तो ये तीनों फॉलो करना कंपलसरी है, मैंडेटरी है, ये तीनों फॉलो करना मैंडेटरी है। बस ये गाइडेंस नोट रिकमेंडेटरी है, रिकमेंडेटरी है, ये फॉलो करना सीए को कंपलसरी नहीं है, बस रिकमेंडेटरी है। बाकी सारे ऊपर वाले बेसिक प्रिंसिपल, की कॉन्सेप्ट, स्टैंडर्ड, ये फॉलो करना मैंडेटरी है। फ्रेमवर्क में प्रिंसिपल, की कॉन्सेप्ट और स्टैंडर्ड जो निकाले S F A I S, F A I S, मैं खुद को एफ ए I S बोलने में अजीब लग रहा है बस। Forensic accounting and investigation standard follow करना मैंडेटरी है, बस गाइडेंस नोट हमेशा रिकमेंडेटरी होता है। इशू किसने करा है? आई, ये ना मुझे लगता नहीं है कभी एग्जाम में आएगा, बस नॉलेज के लिए ही, इसमें कुछ आने लायक है ही नहीं भाई, हम निकाले तो निकाले, पर एक बार मैं नॉलेज के लिए पढ़ा रहा हूँ बस ऊपर ऊपर से। इशू किसने करा है? icai ने इशू करे, एफ ए I S जैसे ऐसे होता है स्टैंडर्ड ऑडिटिंग के लिए ऑडिट करते हुए लगाने होते हैं, रिव्यू इंगेजमेंट के लिए रिव्यू स्टैंडर्ड अलग निकाले हुए, वैसे ही इसके लिए Forensic Audit के लिए अलग स्टैंडर्ड निकाल दिए इन्होंने। फ्रेमवर्क निकाल दिया इन्होंने जो एफ I S करते हुए करना है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, क्यों फ्रेमवर्क निकाले? वही भाई, ताकि क्वालिटी अच्छी हो सके Forensic Accounting की, हर एक बंदा अच्छे से फॉलो करेगा, ताकि अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो Forensic Accounting इन्वेस्टिगेशन की, क्वालिटी अच्छी हो, सारे कंपोनेंट मिलकर अच्छी सर्विसेज देंगे, फलाना ढीकरा। मैंडेटरी है except recom except guidance note, guidance note एक रिकमेंडेटरी है। एफ ए I S किस किस बंदे के काम में आएगा, मतलब किस किस बंदे के लिए यूजफुल होगा, जो बंदा ऑडिट खुद कर रहा है, जो ऑडिट करवा रहा है, और गवर्नमेंट वगैरह के लिए, कि गवर्नमेंट वगैरह को भी सेटिस्फेक्शन मिलेगा कि हाँ भाई एफ ए I S के हिसाब से ऑडिट हो रही है तो अच्छे से हो रही है। जो बंदा ऑडिट करवा रहा है, मतलब जो Forensic Audit करवा रहा है, उसको भी रिलायबल रहेगा कि हाँ भाई अगर ये एफ ए I S use करके ऑडिट कर रहा है तो अच्छे से होगी, और मैं खुद ऑडिट कर रहा हूँ तो मुझे भी लगेगा कि हाँ भाई इसने गाइडेंस दी वो फॉलो करते जाता हूँ कुल मिला के। तो ये इन इन लोगों के लिए यूजफुल रहेगा, एक चौथा एवरीवन के लिए रहेगा फिलहाल ये। तो फर्स्ट जो बंदा प्रोफेशनल ऑडिट कर रहा है उसके लिए यूजफुल रहेगा कि उसको ये ये मिनिमम स्टैंडर्ड उसको फॉलो करने हैं Forensic Audit करते वक्त उस प्रोफेशनल। प्लस जो यूजर है Forensic Audit का, जो भी यूजर है उसको अश्योर रहेगा कि अब क्वालिटी अच्छी होगी हमारी ऑडिट की, मतलब कि जो बंदा ऑडिट करके दे रहा है उसकी क्वालिटी अब अच्छी आएगी उस यूजर को। प्लस रेगुलेटर और गवर्नमेंट एजेंसी को भी लगेगा कि हाँ भाई एफ ए आई अगर फॉलो करके काम करेगा बंदा तो अच्छा रहेगा। प्लस सारे लोगों के लिए ये काम के लिए रहेगा, सारे लोगों के लिए सारे मैटर अच्छा रहेगा एफ ए I S. ठीक है, प्रोफेशनल, User of F A I professional, user of F A I professional minimum standard follow करने हैं, user of F A I regulator government के लिए अच्छा रहेगा, रेगुलेटर गवर्नमेंट के लिए अच्छा रहेगा, एवरीवन के लिए अच्छा रहेगा। ये ना जितने भी एफ ए आई एस है प्रिंसिपल बेस है, रूल बेस नहीं है। प्रिंसिपल बेस रूल बेस मतलब ये कोई ऐसा स्पेसिफिक रूल नहीं लगाया कि आपको हर सिचुएशन में एग्जैक्ट ये का ये करना, नहीं, एक प्रिंसिपल दे दी कि ये प्रिंसिपल फॉलो करके आपकी जजमेंट लगा लो। तो हर जगह जजमेंट लगाने की जरूरत पड़ेगी, ऐसा नहीं कि टेलर मेड रूल दे दी कि ये आएगा तो ये करना, ये आएगा तो ये करना। जजमेंट लगाओ अपनी, कुछ भी आए तो प्रिंसिपल बेस है यहाँ पे, प्रिंसिपल बेस है, रूल बेस नहीं है। जजमेंट है, हर एक यूनिक सिचुएशन में आपको अलग अलग काम करना है। अगर आप किसी सिचुएशन में एफ ए I S follow नहीं कर पाए तो मतलब कहीं पे लो एंड रेगुलेशन और कुछ बोल रहा है पर एफ ए I S अलग बोल रहा है, तो आप एक काम करना, अगर आप फॉलो नहीं कर पाए तो बस बता देना कि मैं ये फॉलो नहीं कर पाया। अगर आप कभी कंप्लाई नहीं कर पाए एफ ए I S, conflict हो रहा है क्योंकि स्टैंडर्ड्स में, मतलब एफ ए I S में और रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट के अंदर, तो आप बस अटेंशन दे देना मटेरियल डिपार्चर का कि यार मैं फॉलो नहीं कर पाया इस वजह से। एक मैं तुमको एडिशनल बुक दूंगा, जो जो बंदे बुक परचेस करेंगे उनके बाद एडिशनल बुक दूंगा, तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है रेफर एडिशनल बुक प्लेट, मतलब वो एक छोटी सी पीडीएफ है जो बहुत कम इररिलेवेंट टॉपिक्स है, तो वहाँ पे ना स्टैंडर्ड्स के नाम है, बहुत सारे स्टैंडर्ड्स केवल नाम नाम दे रखे, तो वो मैंने नाम एडिशनल बुकलेट में डाल दी कि एग्जाम टाइम पे तुम पागल जैसे ये नाम पढ़ने नहीं बैठ जाओ देख के, तो वो एडिशनल बुकलेट में डाल दी जिसमें कम इंपॉर्टेंट टॉपिक है कंपेरेटिवली। छोड़ना तो कुछ भी नहीं था इसलिए मैंने डाला सब कुछ है भाई साहब, ठीक है। तो अब अपना लास्ट टॉपिक बचा कि रिपोर्ट कैसे बनानी है फोरेंसिक एफ ए इसकी Forensic Audit की। तो रिपोर्ट के लिए डील करता है एफ ए आई एस 510, जो बोलता है रिटर्न में रिपोर्ट बनानी है इसकी। और ना ये ये भी बोलता है कि एक इंगेजमेंट में हो सकता है मल्टीपल असाइनमेंट दिए हो, कि एक इंगेजमेंट लेटर में बोल दिया कि ये भी करके दे, इसका फ्रॉड भी दे, इसका फ्रॉड भी ढूंढ के दे, इसका फ्रॉड भी ढूंढ के दे, तो हो सकता है कि आप एक इंगेजमेंट के लिए दो या तीन रिपोर्ट, मतलब एक से ज़्यादा रिपोर्ट इशू करो वो भी चलेगा, मल्टीपल रिपोर्ट इशू करोगे वो भी चलेगा। तो अब की कंटेंट क्या होते हैं Forensic Accounting रिपोर्ट के, ये आईसीआई ने ना क्वेश्चन दिया था बिल्कुल एनडीए में टेस्ट योर नॉलेज के अंदर, और बोल दिया था refer paragraph number two, refer paragraph number three, answer नहीं दिया इसका एग्जैक्ट, डायरेक्ट दे दिया था। तो मुझे पता नहीं पड़ा आईसीआई को आंसर क्या चाहिए, ये पूरा का पूरा चाहिए या फिर केवल इतना पोर्शन चाहिए। मेरे हिसाब से एक बार नोट कर लो, मेरे हिसाब से आईसीआई को केवल इतना पोर्शन चाहिए, ये वाला मेरे हिसाब से, पर आईसीआई का कोई भरोसा नहीं एग्जाम के अंदर कोई और भी पूरा का पूरा देते हैं, मेरे हिसाब से इतना पोर्शन चाहिए। यहाँ पे नोट कर लो, स्टार मार्क लगा दो कि ये स्टार मार्क इससे लिंक, इतना ही चाहिए आईसीआई को आंसर। कोई भरोसा नहीं आईसीआई पूरा दे दे तो मैंने तो पूरा एक बार आंसर के रूप में डाल दिया, क्योंकि आईसीआई ने अब हिंट में दे दिया ऊपर रेफर पैराग्राफ लो, उस पैराग्राफ में तो सब कुछ है भाई, पता ही नहीं कितना लिखेगा बंदा, ठीक है। तो चलो भाई ठीक है, वैसे फोरेंसिक का ऑडिट रिपोर्ट बनाने के लिए आपको नॉर्मल क्या अकाउंटेंट को रिपोर्ट कैसे बनानी है, कोई ट्रिक नहीं है इसकी, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ कोई भी ट्रिक नहीं है इसकी, बस आप जो भी ऑडिट रिपोर्ट दो ना टाइमली बेसिस पे रिटर्न में लिख के क्या क्या कंटेंट लिखना है वो लिख के दे देना, और क्या क्या कंटेंट आपको किसी को बताना है वो लिख के दे देना।
टाइमली बेसिस पे रिटर्न में आपको क्या क्या कंटेंट किसी को बताना है, मतलब वो लिख के दे देना, जैसे अजम्पशन वगैरह वो सब। पर पहले फाइनल रिपोर्ट देने के पहले एक बार ड्राफ्ट रिपोर्ट शेयर कर, शेयर कर देना, ताकि आपने ऑडिटी को ना फाइनल रिपोर्ट शेयर मत करना, पहले एक बार ड्राफ्ट रिपोर्ट शेयर कर दो, ताकि वो बोले कि अगर उसको भी अपन को लगा है कि उसको लगा कि नहीं यार आपने कुछ गलत करा है, इसका ये एक्सप्लेनेशन है वो है, तो उसके एक्सप्लेनेशन उसके व्यूज भी मेरी रिपोर्ट में डाल दो। तो फाइनल रिपोर्ट इशू करने के पहले एक बार उसको ड्राफ्ट रिपोर्ट इशू करके उसको दे देना। तो भाई इसकी कोई ट्रिक नहीं है, बस नॉर्मल जो ऑडिट रिपोर्ट बनाते हैं कि टाइमली बेसिस पे आपको ना रिटर्न के अंदर जो जो भी कंटेंट उसको लिख के देने, क्या क्या कंटेंट उसको लिख के देने वो उसको दे देना, वो उसको लिख के देना। जो टाइमली बेसिस पे रिटर्न में जो जो भी कंटेंट उसको इशू करना है वो दे देना, जैसे असम्पशन वगैरह फलाना डिगरा, पर फाइनल रिपोर्ट के पहले ड्राफ्ट रिपोर्ट दे देना। टाइमली बेसिस पे आपको उसको जो जो भी लिख के देना है कंटेंट, जो जो भी लिख के देना है वो उसको रिटर्न के अंदर लिख के दे देना, जैसे कि अजम्पशन वगैरह। पर पहले फाइनल रिपोर्ट के पहले ड्राफ्ट रिपोर्ट देना, फाइनल रिपोर्ट के पहले ड्राफ्ट रिपोर्ट देना। ये नॉर्मल पूरा अपना बन गया, ठीक है। मतलब हमेशा रिटर्न के अंदर रिपोर्ट देनी है आपको, ओरल के अंदर नहीं देनी है जनरली। एड्रेस ही कौन है बता देना, मतलब किसको दे रहे हैं अपन, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को दे रहे हैं, ऑडिट कमेटी को दे रहे हैं, कौन है, बैंक को दे रहे हैं, गवर्नमेंट को दे रहे हैं, उसका एड्रेस का नाम दे देना। कंटेंट ऑफ ऑडिट रिपोर्ट अपने अपन पढ़ेंगे, रुको, ठीक है। तो ये हो गया रिटर्न रिपोर्ट, एड्रेस ही रिटर्न रिपोर्ट हो गया, एड्रेस ही वाला अपन दे दिया, फिर यहाँ पे रिटर्न देना है। फिर एक ड्राफ्ट रिपोर्ट आप देना, मैंडेटरी है, आप कभी भी फाइनल रिपोर्ट इशू करने के पहले एक बार ड्राफ्ट रिपोर्ट आप उसको दे देना, पहले उसका डिस्कस कर लो, फाइंडिंग मैंने ये फाइंडिंग करी है, फिर उसको कोई भी अगर उसकी रिप्लाई देना होगा तो उसका रिस्पॉन्स मुझे इंक्लूड करना पड़ेगा मेरी रिपोर्ट में कि उसने ये ये रिस्पॉन्स दिया है। जो जो भी अजम्पशन और लिमिटेशन है कि मेरे असाइनमेंट पे इन्होंने जो जो भी लिमिटेशन लगाई या मेरे को कुछ अजम्पशन लेना पड़ा, वो सब मुझे मेंशन करना पड़ेगा, कौन सी लिमिटेशन अजम्पशन थी। प्लस मैं कोई भी, ये पॉइंट ध्यान रखना, मैं कोई भी यहाँ पे ओपिनियन पास नहीं करूंगा, कोई भी जजमेंट नहीं दूंगा, मेरा ओपिनियन मेरा जजमेंट मैं कुछ नहीं दूंगा एज एन फोरेंसिक ऑडिटर। मैं मत बता दूंगा ये हुआ है और इस बंदे ने करा है। मैं जो प्रूव कर सकता हूँ ना फैक्ट कि हाँ ये हुआ है, फ्रॉड, उन्होंने मेरे से पूछा था फ्रॉड हुआ है क्या और किसने करा है, फ्रॉड हुआ था इसने करा है, बाकी मेरा कोई जजमेंट नहीं लगा, मतलब कोई भी जजमेंट या फिर ओपिनियन नहीं लगाऊंगा कि यार मेरे ओपिनियन से यही गिल्टी है, वो ओपिनियन वगैरह कुछ नहीं लगाना। आपको जो एग्जैक्ट मिला है वो दे दो, जो भी करना है फाइनली कोर्ट डिसाइड करेगी, आप किसी को गिल्टी है या नहीं आप प्रूव नहीं करोगे, वो कोर्ट डिसाइड करेगी। आपको बस जो जो चीजें मिली है कोर्ट को लाके दे दो, कोर्ट को बता दो, ताकि कोर्ट अपना डिसीजन ले सके, आप मत बताना है। रिपोर्ट टाइमलीनेस, टाइमली बेसिस पे आपको रिपोर्टिंग करनी है रीजनेबल टाइम फ्रेम के अंदर, या फिर जो भी इंगेजमेंट के अंदर लिख के दे रखा है कि इसको मंथली क्वार्टरली कैसे रिपोर्टिंग करनी है वो सब। इंटरिम रिपोर्ट देनी है तो वो भी देनी पड़ेगी। इंटरिम रिपोर्ट पे भी ये स्टैंडर्ड लगेगा, इंटरिम रिपोर्ट पे भी स्टैंडर्ड लगेगा, ये F A F A I S.
ठीक है सर। अब कंटेंट ऑफ ऑडिट रिपोर्ट, इसका कोई भी फिक्स कंटेंट नहीं है। एफ आई एस ने बोला इसका कोई भी फिक्स कंटेंट नहीं है, आप अपने हिसाब से बना लेना, बस एक गाइडेंस के लिए दे दा कि बस कुल कोशिश करना कि ये सारी चीज़ें आप, आप रख सको, ये सारी चीज़ें आप रख सको। क्या रखना है, T S A sec fac, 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 T S A sec fac. Title, scope, approach. Title क्या है वो टाइटल स्टार्टिंग में। बाकी हर रिपोर्ट के अंदर मैंने बोला ना भाई तुमको, हर हर चैप्टर में बोल रहा हूँ कि जब भी रिपोर्ट बनाते हैं ना, स्टार्टिंग ऐसा ही होता है कि रिपोर्ट किसके लिए है, मेरा स्कोप, ऑब्जेक्टिव, लिमिटेशन क्या है कंपनी के बारे में, मेरी टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट क्या बोलती थी, मेरा ऑब्जेक्टिव क्या था इसको करने का, मेरा स्कोप क्या था करने का, ये सब चीज़ें स्टार्टिंग में ही देते हैं। तो स्टार्टिंग में इसमें भी सेम यही है। टाइटल, एड्रेस क्या है रिपोर्ट के, sec fac, T S A, T S A sec fac, scope objective मुझे बताना पड़ेगा, T S, T S title scope objective क्या था, ए, ए से मेरा अप्रोच क्या था, काम करने का अप्रोच क्या था मेरा, ये बताना पड़ेगा। सेक फैक, एस से समरी क्या है, मेरी फाइनल रिजल्ट की समरी मैं उनको दे दूंगा। ई से एक्सपर्ट का मैंने कोई वर्क यूज लिया है तो एक्सपर्ट का रेफरेंस दे दूंगा कि मैंने इस एक्सपर्ट का वर्क यूज लिया है। एस ई सी मैंने कंडक्ट करी है एफ ए आई एस के हिसाब से, मैंने ऑडिट कंडक्ट करी है, इसका एक स्टेटमेंट दे दूंगा कि मैंने जो ऑडिट करी है वो एफ ए आई एस के हिसाब से करी है। सेक फैक, एस ई सी, उसके बाद फैक में एफ ए सी, फाइंडिंग जो भी है ना वो की एविडेंस के साथ सपोर्ट करके दूंगा कि मेरी जो भी फाइंडिंग है इसका एविडेंस ये लो। अजम्पशन लिमिटेशन क्या थी असाइनमेंट के अंदर और फाइनली क्या कंक्लूजन है, मैंने क्या अजम्पशन लिमिटेशन थी और फाइनली मैं क्या कंक्लूजन देना चाहता हूं। अगर कंक्लूजन इफ एनी, अगर कोई असेसमेंट से मैंने दिया कि जनरली मुझे कंक्लूजन नहीं देना है यहाँ पे, मतलब ओपिनियन नहीं देना है, कंक्लूजन तो देना ही पड़ेगा ना कि फ्रॉड हुआ या नहीं हुआ है, कंक्लूजन देना पड़ेगा, पर ओपिनियन मेरा खुद का ओपिनियन नहीं दूंगा, मुझे जो फाइंड हो चुका है वही दूंगा। ये से sec fac, title scope approach, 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 T S A, title scope approach, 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 sec fac S E C, summary expert conduct as per F A I S, summary expert conduct, summary expert conduct, summary expert conduct, S E C हो गया, summary expert conduct, fac F A C, finding assumption conclusion, finding assumption conclusion, finding assumption conclusion, finding assumption conclusion, ठीक है। बाकी इसको ट्रिक से निमोनिक से याद नहीं करो तो जितना पॉइंट हो रहे हैं चार पांच पॉइंट याद हो जाए वही काफी है, इतना जरूरी नहीं है इसको, ठीक है सर। तो ये चैप्टर भी अपना कंप्लीट हो चुका है। youtube चैनल को सब्सक्राइब आप कर लेना, आपको बहुत सारे वीडियो और कुछ यूनिक चीजें भी आपको मिलने वाली है ऑडिट के लिए, वो आपको मिलती जाएगी टाइम टू टाइम पे। Telegram Channel पे मैं फ्री में नोट्स देता रहता हूँ, अपडेट और नोट्स दोनों देता रहता हूँ, आपको नीचे लिंक दे दूंगा, ज्वाइन कर लेना। प्लस अगर आपको ये बुक खरीदनी है, जो मैं पूरी बुक आपने देखी ली ऊपर, इससे Free Fastrack batch आपको मिली ना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आपको परचेस करनी हो तो कर लेना। बाकी फ्री में आपको नोट्स तो Telegram Channel पे बहुत सारे दे दूंगा मैं। चलो sir, okay, bye bye, next chapter में मिलते हैं जल्दी।